हेल्थ केर के बारे में हम बात कर रहे थे जो हमारा गरीब व्यक्ति होता है वो अपनी फैमिली के लिए अच्छे हुस्पिटल का और या फिर अच्छे हेल्थ ट्रीटमेंट का वो उसके लिए अरेंजमेंट नहीं कर पाता है तो यह भी एक उसका पौवर्टी का छो हमारे गरीब लोग होते हैं वो क्या होते है अनपढ़ होते हैं और उनकी जो सम्माट भी बड़ी होते हैं जितनी बड़ी क्वेली होगी अचनल ही लोग गमाएंगे तो एसा वह वह कॉछना गलत होतаю तो इसलिए वह उनको प्रोपर नको एजुकैसिशन नहीं दे प्रोपर उनको हेल्थ नहीं प्रोवाइड कर पाते तो इस वज़े से जो गरीब लोग होते हैं उनको इनलिटरेसी लेवल उनका क्या होता है बिलो होता है यानि कि बहुत ही दाउन होता है वो बिल्कुल भी स्कूल में बच्चों को पढ़ने के लिए नहीं भेज दे काम पे किबचा करता है next point is sanitation sanitation यह नहीं सोच था साफ सफाई तो जो गरीब लोग होते हैं वो साफ सफाई का धान नहीं रखते प्रोपर उनके toilets clean नहीं होते या फिर उनके पास toilets की भी facility नहीं होती तो proper sanitation की कमी भी एक poverty को क्या करती है indicate करती है these are the indicators of poverty so dear students we will discuss this chapter in the next video